चोतिस कैनुसार हर चीज का अपना एक इस्थान होता है जहां वो चीजे रखी जाती है और वे चीजे उन्ही जगा पर अच्छी भी होती हैं वहीं वास्तू कैनुसार अगर आप दिसा कैनुसार अपनी चीजों को रखते हैं तो आपको सफलता अवज से मिलती है यानि सफलता आपके कदम जुमती है और अगर बात करें किताब होगी तो उसमें लिखित ग्यान का प्रयोग करके आप जीवन में सफलता प्राप्त करते हैं इसलिए उन्हें हमेशा बिवस्थित करके बुक सेल्फ में ही रखना चाहिए लेकिन बुक सेल्फ को रखते समय वास्तु के नियमों का खास तोर पर ध्यान देना चाहिए अई जानते हैं वास्तु का अनुसार किस दिसा में बुक रखनी चाहिए जिहां वास्तु का अनुसार बुक सेल्फ को हमेशा दक्षिर या पच्चिम दिसा में ही रखना चाहिए लेकिन आप बुक सेल्फ में तो किसी भी रंग का इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन आपको काले रंग के प्रयोग से हमेशा बचना चाहिए आपकी बेहतरी के लिए आप इसमें लाइट कलर का प्रयोग कर सकते हैं अगर आप इस बात का बिसे ध्यान रखें कि आपकी बुक सेल्फ खराव या कहीं से टोटी हुई बिलकुल भी नहीं होनी चाहिए प्रभाव डालता है अगर आप अपने बुक सेल्फ को पच्छिम दिसा में रखते हैं तो इससे आपको सुब लाभों की प्राप्ती मिलती है साथ ही आपके करियर के लिए बहुत ही जरूरी है इससे आप हमेशा सफलता की और आगे बढ़ते रहते हैं नेशने स्पीच्छों देरानी किर पूर्थ